आज जिस पर्सनैलिटी की मैं बात करूंगी, ये बचपन से अगर कुछ बनना चाहती थी तो वो है Hindi फिल्मों की हीरोइन। बड़ी होकर इन्होंने ऐसा किया भी। वो Hindi फिल्म इंडस्ट्री में काम करने आई, उन्होंने फिल्मों में काम भी किया, वो नोटिस भी हुई, लोगों को वो काफ़ी hot भी लगी, लेकिन लोग उनकी हॉटनेस की तारीफ़ करते उससे पहले ही लोगों को उन्हें भाभी कहना पड़ गया, क्योंकि हमारे इंडियन क्रिकेट टीम के पॉपुलर क्रिकेटर भज्जी का उन पर दिल जो आ गया था। आप समझ ही गए होंगे मैं किसकी बात कर रही हूँ, एक्ट्रेस गीता बसरा की। गीता बसरा की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब कम उम्र में गीता बसरा अपना घर परिवार छोड़कर मुंबई आ गई थी हीरोइन बनने। क्यों जिस गीता बसरा ने हीरोइन बनने के लिए इतना कुछ किया, शादी के बाद उन्होंने Bollywood फिल्मों में काम करना ही बंद कर दिया और कैसे आज गीता बसरा स्पेंड कर रही है लाइमलाइट से दूर अपनी ज़िंदगी। गीता बसरा लंदन में पली बड़ी है, punjabi family से बिलोंग करती है और family लंदन में ही सेटल थी। गीता बसरा का जन्म भी लंदन में हुआ, उनकी स्कूलिंग भी लंदन से ही हुई। जब वो बड़ी हुई तब उन्होंने डिसाइड कर लिया था कि उन्हें Hindi फिल्मों में ही काम करना है और यही बात उन्होंने अपने पेरेंट्स से कही। पेरेंट्स ने सपोर्ट दिखाया और रिजल्ट ये हुआ कि 19 साल की गीता ने लंदन से फ़्लाइट पकड़ी और आ गई मुंबई फिल्मों में काम करने के लिए। लेकिन यहाँ पर आते ही ऐसे ही काम नहीं मिलता है, यहाँ पर आपके कॉन्टैक्ट्स होने ज़रूरी है, कोई गॉडफादर होना चाहिए। गीता बसरा के पास कुछ नहीं था, वो बस हीरोइन बनना चाहती थी और उसी के लिए उन्होंने इंडस्ट्री में ऑडिशंस देना शुरू किया था। Side by side acting classes उन्होंने शुरू कर दी थी। किशोर नमित कपूर की एक्टिंग क्लासेस उन्होंने ज्वाइन कर ली थी और क्योंकि वो लंदन में पली बड़ी है तो थोड़ा सा उन्हें अपनी Hindi पर भी काम करना पड़ा था ताकि उनकी Hindi में इंग्लिश एक्सेंट ना आए, प्रॉपर शब्द निकले। यही कारण है कि अपने आप को गीता बसरा ने प्रिपेयर करना शुरू कर दिया। इसी दौरान गीता बसरा को एक फिल्म भी मिल गई। फिल्म में emraan hashmi काम कर रहे थे। emraan hashmi जिनकी इमेज तब तक सीरियल किसर की बन चुकी थी, साथ में Ashmit Patel भी थे और मिथुन चक्रवर्ती जैसे एक्टर भी इस फिल्म का हिस्सा थे। Dil Diya Hai ये फिल्म का नाम था और इसी फिल्म से गीता बसरा ने डेब्यू किया। ये फिल्म तो बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही, लेकिन गीता बसरा नोटिस हो गई क्योंकि वो emraan hashmi की हीरोइन बनी थी। ये बात है 2006 की। 2007 में गीता बसरा एक बार फिर से नजर आई। एक्टर फिर से emraan hashmi ही रहे। फिल्म का नाम था The Train. इस फिल्म के चर्चे रहे। फिल्म लोगों को पसंद भी आई क्योंकि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर पर यह फिल्म बेस्ड थी, जहां पर emraan hashmi के किरदार और गीता के किरदार की एक ट्रेन में मुलाकात होती है। वहीं से दोनों एक दूसरे को पसंद कर लेते हैं और अफेयर शुरू हो जाता है। लेकिन emraan hashmi की एक family भी है और कैसे फिर इस एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर का पता लगता है ये सब इस कहानी में बताया गया है। कहानी के साथ साथ फिल्म के गाने भी लोगों को बहुत पसंद आए और स्पेशली गीता बसरा भी लोगों को काफ़ी hot लगी। बीते लम्हे, मौसम, वो अजनबी, एक से एक बढ़कर गाने थे जिन गानों को आज भी पसंद किया जाता है। यही वो फिल्म थी जिससे गीता बसरा बड़े लेवल पर नोटिस हो गई। हर तरफ गीता बसरा के बड़े-बड़े पोस्टर्स लगे थे, टीवी पर ये गाने भी काफ़ी हिट हुए थे और तभी हमारी इंडियन क्रिकेट टीम के प्लेयर हरभजन की नज़र इनके एक पोस्टर पर पड़ी और उन्होंने ये जानना चाहा कि आखिर ये लड़की है कौन। गीता बसरा को भज्जी ने सबसे पहले पोस्टर पर देखा, फिर वो अजनबी गाना उन्होंने टीवी पर देखा, तब उनके साथ युवराज सिंह भी थे और युवराज सिंह Bollywood में काफ़ी कनेक्शन रखते थे, Bollywood की काफ़ी पार्टीज़ में वो उठते बैठते थे। तब भज्जी ने युवराज सिंह से कहा कि तुम इस लड़की को जानते हो? युवराज सिंह ने कहा कि जानता तो नहीं हूँ, लेकिन इसकी इन्फॉर्मेशन मैं निकाल सकता हूँ। और तब युवराज सिंह ने अपने भाई भज्जी के लिए थोड़ी बहुत ये मेहनत की और जैसे तैसे भज्जी को गीता बसरा के कॉन्टैक्ट नंबर्स मिल गए। फाइनली अब बस तैयारी थी गीता बसरा तक पहुंचने की। भज्जी ने गीता बसरा को मैसेजेस करना शुरू किया, लेकिन गीता बसरा की तरफ से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आया। गीता बसरा ने भज्जी को काफ़ी अवॉइड किया। तकरीबन ऐसा रहा कि 10 महीनों तक गीता बसरा ने भज्जी की बात नहीं सुनी, लेकिन एक टाइम ऐसा आया जब गीता बसरा को भज्जी की मदद की ज़रूरत पड़ गई। एक्चुअली जब आईपीएल्स हो रहे थे तो गीता बसरा ने हरभजन से दो टिकट्स अवेलेबल करवाने को कहा था स्टेडियम की, जो कि हरभजन ने कर लिया। उन दो टिकट्स को लेकर गीता बसरा नहीं आई थी, बल्कि उन्होंने अपने ड्राइवर और उसके रिलेटिव को वहाँ पर भेज दिया था। इस बात के बाद गीता बसरा का दिल भज्जी के लिए पिघला कि उन्होंने उनसे मदद ली, तो एटलीस्ट वो भज्जी के साथ एक कॉफ़ी पर तो जा ही सकती है। तब उन्होंने हरभजन के उन मैसेजेस का जवाब दिया और वो पहली कॉफ़ी डेट पर गई। इसके बाद ये डेट्स कभी ख़त्म ही नहीं हुई, ये डेट्स चलती रही और भज्जी और गीता बसरा एक दूसरे को देख रहे हैं, ये बात जल्द ही मीडिया में आ गई। गीता बसरा के Career के लिए ये बात अच्छी नहीं रही, क्योंकि लोगों को लगा कि ये तो शादी कर सकती है कभी भी। इसीलिए कुछ फिल्म मेकर्स जो उन्हें अप्रोच भी करना चाह रहे थे, उन्होंने अपना माइंड चेंज कर दिया। एक तो गीता बसरा इंडस्ट्री में नई थी, एक दो फिल्मों में ही काम किया था, आगे वो कितनी बड़ी फिल्म का हिस्सा बन पाएगी, अपने शोल्डर पर फिल्में खींच पाएगी या नहीं, इसके लिए भी श्योरिटी नहीं थी। और इधर उनके अफेयर्स की खबरों ने और उनका नुकसान ही किया। खुद गीता बसरा ने बताया कि उस टाइम मेरी फिल्मों से ज़्यादा चर्चे मैं भज्जी के साथ कहाँ दिखी इसके होते थे और चार बड़े प्रोजेक्ट उस टाइम मैंने खो दिए थे। मेरी पहली फिल्म रिलीज़ हुई, मेरी फिल्म से ज़्यादा बात मेरे रिलेशनशिप के बारे में हो रही थी और मीडिया में हर दूसरे दिन लिखा जाता था कि मैं भज्जी के साथ शादी कर रही हूँ। ऐसा आठ साल तक चलता रहा। गीता बसरा ने इस बीच अपने आप को इंडस्ट्री में और चांस दिया, कुछ और फिल्में भी उन्होंने साइन की, लेकिन कुछ भी वर्कआउट नहीं हो पाया।
2006 में गीता बसरा इंडस्ट्री में आई थी। 2015 तक वो एक्टिव भी रही। हालांकि बहुत गिनी चुनी फिल्मों का वो हिस्सा रही, कुछ छः सात फिल्में उन्होंने की। फाइनली 2015 में गीता बसरा ने सब कुछ गिव अप करके हरभजन से शादी कर ली और शादी के बाद उन्होंने Bollywood इंडस्ट्री को ही छोड़ दिया। इसके पीछे गीता बसरा मानती है कि उनका Bollywood Career कभी अच्छा रहा ही नहीं। वो टेक ऑफ होता उससे पहले ही उनको मैरिड और भज्जी की वाइफ या भज्जी के साथ रिलेशनशिप में है, इस तरह की बातों में फंसा दिया गया। तो इसीलिए फिल्मी Career पर वो कभी फोकस ही नहीं कर पाई और ना ही अच्छे प्रोजेक्ट्स कभी उन्हें मिले। यही कारण है कि गीता बसरा ने अपने आप को फिल्मों से दूर ही रखा, अपना पूरा फोकस अपनी family पर शिफ्ट किया। जैसा कि आप जानते हैं कि वो एक क्रिकेटर की वाइफ है और हमेशा क्रिकेटर्स को टूर पर रहना होता है, तो वो गीता बसरा भी भज्जी को उनके टूर्स पर कंपनी देने लगी। इस बीच उन्हें अपने Career के लिए टाइम ही नहीं मिला। वो अपने हस्बैंड और अपनी family बनाने में बिजी हो गई। भज्जी से शादी करने के बाद गीता बसरा को एक बेटी हुई और हाल ही में उन्होंने बेटे को जन्म दिया है। हालांकि बेटे के जन्म से पहले दो बार उनका मिसकैरेज हो गया था। ये बात खुद गीता बसरा ने अपने रीसेंट interview में बताई। आज गीता बसरा अपनी family के बीच खुश है। हालांकि वो फिल्मों में तो काम नहीं कर रही है, लेकिन आज भी सेलिब्रिटी का एक स्टेटस वो एंजॉय करती है। हरभजन क्रिकेट में एक्टिव है और उनके थ्रू गीता बसरा कहीं ना कहीं इंटरव्यूज़ में या इवेंट्स और पार्टीज़ में नज़र आ ही जाती है। गीता बसरा ने 19 साल की उम्र में लंदन छोड़ दिया, अपने परिवार को छोड़ दिया, क्योंकि वो Bollywood की फिल्मों में काम करना चाहती थी। लेकिन शायद उनके Career के सपने पर उनकी ये लव लाइफ और भज्जी का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा हावी रहा। यही कारण है कि गीता बसरा ने अपने उस प्यार को पाने के लिए अपने Career को खुशी-खुशी जाने दिया। जिस टाइम गीता बसरा इंडस्ट्री में आई थी तब कटरीना कैफ इंडस्ट्री में अच्छा कर रही थी। यही कारण था कि गीता बसरा जब इंडस्ट्री में आई तो वो भी बाहर से आई थी और इंडियन बैकग्राउंड की थी, तो उनके लिए भी चर्चे तो बहुत हुए, लेकिन वो उतनी सक्सेसफुल नहीं हो पाई जितनी आज कटरीना कैफ सक्सेसफुल है। भला आपको क्या लगता है क्यों गीता बसरा इतनी सक्सेसफुल नहीं हो पाई? क्योंकि उन्होंने emraan hashmi के साथ अपने Career की शुरुआत की, यानी कि एक पर्टिकुलर इमेज उनकी हो गई कि इमरान की हीरोइन है, बोल्ड रोल्स ही ये करेगी, उनका कोई बैकग्राउंड नहीं था। गीता बसरा के पास फिगर था, लुक्स थे, लेकिन उनको एक्टिंग तो आती ही नहीं थी। या फिर गीता की शायद किस्मत में ही ये लिखा था कि Bollywood के Career के थ्रू उनकी मुलाकात हरभजन से होनी थी। शायद इसीलिए Bollywood उनके लिए सिर्फ उनके सफ़र का एक हिस्सा था, उनकी मंजिल नहीं। क्या मानते हैं आप? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें। कब क्यों और कैसे में अभी के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे Bollywood की एक और स्टोरी के साथ। लाइक करें हमारा Facebook पेज Bollywood Thikana, फॉलो करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.